Radio playback India के सभी श्रोताओं को पिट्सबर्ग से अनुराग शर्मा का नमस्कार। बोलती कहानियाँ कार्यक्रम में एक बार फिर आपका स्वागत है। आज की कहानी का शीर्षक है
Roothana Koi खेल नहीं।
लेखन और वाचन।
वाणी गीत अर्चना चावजी।
Radio Playback India.
तुम ही हो माता, पिता तुम ही हो, तुम ही हो बंधु, सखा तुम ही हो। प्रार्थना के बीच अधमुंदी आँखों से सुनीता ने अपने पीछे की लाइन में देखा। कुसुम अब तक नहीं आई थी। कद के आधार पर बनाई जाने वाली पंक्तियों में सबसे पीछे लंबी सी कुसुम अलग ही दिखती थी। लंबी कुसुम और छोटी सुनीता दोनों की दांत कटी दोस्ती पूरे विद्यालय में लंबू छोटू के नाम से जानी जाती थी। विद्यालय में प्रवेश करने के बाद से दोनों हर समय साथ दिखती। टीचर जी द्वारा दिए गए कक्षा कार्य से लेकर स्पोर्ट्स और खाने तक उनका साथ हमेशा कायम होता। क्या हो रहा है सुनीता? सीधे खड़ी रहो। भटनागर मैम की कड़कती आवाज़ के बीच सुनीता ने जल्दी से दोनों आँखें मीच प्रार्थना में सुर मिलाया। कहाँ रह गई कुसुम? आज का अनमोल विचार कुसुम को ही पढ़ना था। प्रार्थना के बाद जैसे ही आँखें खोली, डायस के पास कुसुम को देखकर राहत की सांस ली उसने। प्रार्थना के बाद क्लास में लौटते दोनों की खुसुर पुसुर शुरू थी। देर कैसे हो गई? आज टिफ़िन में क्या लाई हो? केरी का अचार, मूली का पराठा। ला दिखा। कुसुम ने लगभग छीनते हुए उसके हाथ से टिफ़िन ले लिया और खोलने लगी। हद है, बहुत सारे हैं, मम्मी ने तेरे लिए भी एक्स्ट्रा रखे हैं। अभी शुरू मत हो जा। लंच तक कौन रुकेगा? कुसुम ने टिफ़िन खोल लिया था। क्लासरूम में अपनी सीट पर पहुँचते एक बड़ा ग्रास उदरस्थ कर चुकी थी। दूसरा ग्रास तोड़ा ही था कि रजिस्टर लिए क्लास टीचर क्लास में पहुँच गई। हड़बड़ाहट में टिफ़िन डेस्क की खुली दराज में सरका तो दिया, मगर अचार की खुशबू को मैम की नाक से बचाना संभव नहीं हुआ। अचार की खुशबू कहाँ से आ रही है? तुम लोग घर से नाश्ता नहीं करके आते और यहाँ क्लास में घुसते ही बंद करो यह सब।
मैम के खुद के मुँह में तो पानी आ रहा है, मगर कहें कैसे? बंद तो कर दिया। कुसुम को कोहनी मारती हुई सुनीता ने टिफ़िन बंद करके रख दिया। सुनीता और कुसुम, क्या खुसुर पुसुर करती रहती हो दोनों? चलो, कुसुम, तुम वहाँ से उठो और इधर बाई बेंच पर बैठो। नहीं मैम, हमें यहीं बैठने दीजिए, हम अब बात नहीं करेंगे। नहीं, तुम उठो, वहाँ से उठो। कितनी बार समझा दिया तुम्हें। प्लीज़ मैम, पक्का अब नहीं करेंगे, अब नहीं करेंगे बातें। प्लीज़ प्लीज़ मैम। ये मेरी आखिरी वार्निंग है। अब अगर कानाफूसी करती नज़र आई तो क्लास से बाहर निकाल दूँगी। भटनागर मैम शब्दों को भरसक कोमल बनाते हुए बोली, नहीं मैम, अब नहीं करेंगे। चल बैठ जा, कॉपी निकाल फुर्ती से। सुनीता ने कुसुम का हाथ पकड़कर सीट पर बैठा दिया। लंच टाइम में क्लास मॉनिटर सहित सभी लड़कियाँ बरस रही थी। क्या है तुम लोगों का? तुम्हारे कारण पूरी क्लास डिस्टर्ब होती है। क्या किया मैंने? टिफ़िन खोलकर दो ग्रास खा लिए, थोड़ा बतिया लिया तो कौन सा अनुशासन भंग हो गया? तुम्हारी ढिठाई के कारण पूरी क्लास तमाशा बन जाती है, मगर तुम्हें क्या फ़र्क पड़ता है? नाराज़गी प्रकट करते हुए वीणा क्लासरूम से बाहर निकल गई। उस दिन सर जोड़े जाने किस बात पर खीखी में लगी थी दोनों। मैम का क्लासरूम में आना उन्हें नहीं दिखा, न ही पूरी क्लास का उनके सम्मान में खड़ा होना। थोड़ी देर तक चुपचाप उन दोनों का भरपूर अवलोकन करने के बाद मैम की आवाज़ से ध्यान भंग हुआ। दोनों हड़बड़ाती गुड मॉर्निंग कहती हुई उठ खड़ी हुई, मगर बंद होठों में खिलखिलाना रुका नहीं। पढ़ाते हुए कई बार ध्यान भंग होने पर शालिनी मैम ने उन्हें बेंच पर खड़ा होने की सजा सुना दी। दोनों साथ खड़े हुए भी अपनी खिलखिलाहट से बाज नहीं आई। साथ ही हँसी के संक्रमण का असर पूरी क्लास पर होते देख दोनों को क्लासरूम के बाहर खड़ा कर दिया गया। सब लोग परेशान हैं हमारे कारण। चल, दोनों आज से अलग सीट पर बैठेंगे, बात भी नहीं करेंगे, खींचती हुई कुसुम ने कहा। सॉरी, मैं ऐसा नहीं करूँगी। अरे, सचमुच बात करना बंद थोड़ी ना कर देंगे, बस क्लास में नहीं बोलेंगे, सबको यही लगेगा कि हमारा झगड़ा हो गया। नहीं, मुझसे नहीं होगा। मैं पूरे एक पीरियड तुझसे बात नहीं करूँ, ऐसा नहीं हो सकता। रोज क्लास का माहौल खराब होता है, सबसे डांट पड़ती है। सिर्फ़ एक दिन के लिए यह नाटक करके देखते हैं।
दूसरे दिन सुबह पूरी क्लास हैरान थी। सुनीता और कुसुम अलग अलग आई क्लास में और एक दूसरे से दूर दूसरी कतार में बैठी। बस एक दूसरे को मुस्कुराते देखती रही, मगर बात नहीं की। पूरी क्लास दम साधे लंच का इंतज़ार कर रही थी। यह सातवां आश्चर्य संपन्न कैसे हुआ? कुछ बच्चे सुनीता के पास तो कुछ कुसुम के पास घेरा बनाकर खड़े हो गए। क्या हुआ? आज दोनों बात नहीं कर रही? अपना टिफ़िन लेकर कुसुम के पास जाती सुनीता के पाँव वहीं थम गए। कुछ नहीं, बस अब बात नहीं करेंगे। रोज डांट पड़ती है हमें। अच्छा है, क्लास में शांति बनी रहेगी। देखते हैं कितनी देर तक। वीणा मटकते हुए वहाँ से चली गई। कुसुम सोचती रही, सुनीता आएगी अपना टिफ़िन लेकर। उधर सुनीता आने का इंतज़ार करती रही कुसुम का। आखिर लंच समय समाप्त हुआ। दोनों के टिफ़िन बिना खुले बैग में रखे गए। आखिरी पीरियड के बाद उसी तरह गोलों में घिरी दोनों अपनी अपनी बस में चढ़ गई। पेट में दौड़ते चूहों ने ज़ोर मारा। बस में टिफ़िन खोलकर खाती सुनीता और कुसुम की आँखें नम थी। यह पहला अवसर था जब कैरी का अचार अनखाया रह गया। दूसरा दिन, तीसरा दिन और कई दिन इसी तरह गुजरते गए। सुनीता और कुसुम दोनों ही सोचती रही, उनका सचमुच झगड़ा थोड़ी ना हुआ है, मगर फिर से बात कौन पहले शुरू करे। दोनों एक दूसरे को देखती दूर से, मुस्कुराती, मगर शब्द ज़ुबान पर ही अटके रहते। सहपाठी सोचते, पूछते, बातें करते, क्या हुआ है इन दोनों के बीच, किस बात पर झगड़ा हुआ? दोनों चुप रहती, क्या कहती, झगड़ा तो हुआ ही नहीं था। रूठने का खेल हकीकत सा हो गया था। फाइनल एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन लीव शुरू होने वाली थी। दोनों रोज सोचती, आज बात की शुरुआत कर ही लेंगे, मगर स्कूल पहुँचते समझ नहीं आता कि क्या बात करें, कैसे बात करें। एक गुमसुम सन्नाटा सा पसरा रहता उन दोनों के बीच। एक दिन सुनीता ने तय किया कि आज वह बात करके ही रहेगी। बात ही क्यों, सीधे अपना बैग अपने पहले वाली सीट पर ही रखेगी। प्रार्थना में उसकी नज़रें ढूंढती रही कुसुम को, मगर वह कहीं नज़र नहीं आई और ना ही क्लास में। किससे पूछे वह कि कुसुम क्यों नहीं आई? हमेशा उन दोनों से ही सब पूछते थे दोनों के बारे में। एक दिन, दो दिन, कई दिन बीत गए। आखिर एक दिन सुनीता पहुँच ही गई कुसुम के उन रिश्तेदार के घर जहाँ वह पेइंग गेस्ट बनकर रह रही थी। कुसुम के चिकित्सक पिता की पोस्टिंग एक कस्बे में थी, जहाँ शिक्षा की समुचित व्यवस्था नहीं हो पाने के कारण कुसुम को इस शहर में अपने रिश्तेदार के घर रहना पड़ा था।
मालूम हुआ कि उसके पिता की तबीयत अचानक बहुत खराब हो गई। उसे जाना पड़ा था। उसके पिता का स्थानांतरण बड़े शहर में हो गया है। वह सिर्फ़ परीक्षा देने ही आएगी और इसके बाद अपने परिवार के साथ उस शहर में ही रहेगी। सुनीता लौट आई थके कदमों से। खेल खेल में रूठने ने उसकी एक मित्र को उससे हमेशा के लिए दूर कर दिया था। दिन, महीने, साल बीतते चले गए। सुनीता और कुसुम का आमना सामना कभी नहीं हुआ, मगर अब सुनीता को भूल कर भी किसी से रूठने में डर लगता है। कहीं वह इस रिश्ते को हमेशा के लिए खो ना दे।